नमस्ते, आप सबका welcome है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ काली मिर्च की जो बढ़िया वाली कोकी होती है ना वो। ये कोकी ना हम सिंधी में इसे कोकी कहते हैं, आप इसे पराठे भी कह सकते हैं। ये काली मिर्च से बनाए गए हैं और ये इतने स्वाद वाले लगते हैं ना, सर्दियों में तो खास करके आपको इसे खाना चाहिए। दही, अचार, चाय सभी के साथ ले सकते हैं। उसके लिए देखो मैंने आधा कप साबुत काली मिर्ची ले ली है। इसे एक पैन में डाल दिया है और बिल्कुल धीमी आंच पर, बिल्कुल लो फ्लेम पर आपको इसे लगभग चार से पाँच मिनट के लिए भूनना है। तेज़ आंच पर भूनोगे तो ये जल सकता है और स्वाद बिगड़ सकता है, इसलिए धीमी आंच पर खूब अच्छे से इसे भूनें। उसके बाद आपको लगे ना कि ये तीन से चार मिनट हो चुके हैं तो गैस को बंद करके इसे बाहर रखकर ठंडा कर ले। ठंडा हो जाए ना उसके बाद इसे मिक्सर जार में डाल दे और इसे ढककर आपको पीस लेना है। तो ये आपका तैयार हो जाएगा काली मिर्ची का पाउडर। आ, अगर आपके पास पड़ा है तो आप तुरंत भी बना सकते हैं, पर मैं तो जब भी ये पराठे मतलब ये कोकी बनाती हूँ ना तो ताज़ा ही बनाती हूँ, बहुत अच्छा स्वाद आता है उससे। दो कप मैंने ले लिया है, दो से तीन कप गेहूँ का आटा। इसके अंदर आप अपने हिसाब से एक या आधी चम्मच जितनी काली मिर्ची पाउडर डाल दें, स्वाद के अनुसार नमक और एक बड़ा चम्मच घी डाल देना। पानी अभी नहीं डालना है, आटे के अंदर खूब अच्छे से इन सभी चीज़ों को आपको मिक्स करना है। देखिए इस तरीके से मिक्स करने के बाद ना थोड़ा-थोड़ा कर कर हम पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे। तो ये जो कोकी है मतलब पराठे हैं काली मिर्ची के, इसके लिए जो आपको आटा गूंदना है ना वो ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम होना चाहिए। मीडियम सॉफ्ट आपको आटा गूंदना है। तो बस इस बार इसमें ना आपको एक ही बात का ध्यान रखना है कि पानी आप एक साथ ना डालें। अगर भूल से आपने पानी एक साथ डाल दिया तो आटा नरम हो जाएगा, इसलिए वो ध्यान रखना और आटे को अच्छे से गूंद लेना। तवा मैंने गरम करने रख दिया, आटे में से ना लोई निकाल लेंगे। और मतलब देखो रोटी और पराठे में बस यही फ़र्क होता है कि रोटी है ना पतली होती है और पराठे थोड़े से मोटे होते हैं। तो ये जो कोकी है हम इसे सिंधी में कोकी बोलते हैं और आप इसे पराठे भी कह सकते हैं बिना स्टफिंग वाले। तो इसे आपको बेलना है गोली पर थोड़ा सा मोटा बेलना है। उसके बाद नाइफ़ यानी कि चाकू ले ले और उसकी मदद से इस तरीके से मार्क बना ले, निशान कर ले, ताकि अंदर तक ये अच्छे से पके। अच्छे गरम तवे पर आपको इसे डालना है और इसे सेकना है। जैसे ये हल्का हल्का सेकना शुरू हो जाए तो आप इस पर लगा सकते हैं घी या फिर तेल या फिर मक्खन, तीनों में से कोई भी एक चीज़ लगाएंगे ना बहुत अच्छा स्वाद आएगा। तीनों में से कोई भी आप चीज़ लगा सकते हैं। मैंने घी लगाया है और दोनों तरफ इसे खूब अच्छे से सेकना है क्योंकि थोड़ी सी ये मोटी है, अगर कच्ची रह जाएगी तो भी अच्छा नहीं लगेगा। इसी तरह से मैंने बाकी बच्ची भी बना ली और बनकर तैयार है ये बढ़िया सी काली मिर्ची की कोकी। खास करके ये ठंडी ठंडी दही के साथ अच्छी लगती है या फिर चाय के साथ, पर आप इसे अचार या कोई चटनी के साथ भी ले सकते हैं। ट्राई करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.